नमस्कार, मैं हूं खुशबू और आप देख रहे हैं the news garage. शुरुआत करते हैं आज की खबरों के साथ। कोरोना संक्रमण का दूसरा दौर खतरनाक साबित हो रहा है। अस्पतालों में संक्रमितों की भीड़ बढ़ती जा रही है। मरीजों के लिए तमाम दवाओं के अलावा प्लाज्मा थेरेपी का भी उपयोग किया जा रहा है, जो कि कारगर साबित हो रही है। रक्तदान के क्षेत्र में सेवारत समाजसेवी नरेंद्र सतीजा ने बताया कि प्लाज्मा की मांग बेहताशा बढ़ती जा रही है। यह प्लाज्मा कोरोना संक्रमित होकर ठीक हो चुके व्यक्ति का ही लेना होता है। जो व्यक्ति तीन महीना पहले कोरोना संक्रमित होकर ठीक हो चुका है वो प्लाज्मा दान कर सकता है। हालांकि इसके पहले एंटीबॉडी टेस्ट कराना जरूरी है। सही रिपोर्ट आने के बाद ही प्लाज्मा डोनेशन की प्रक्रिया शुरू हो सकती है।
निश्चित रूप से शहर में सिंधु युवा फोर्स के अध्यक्ष गुड्डू केवल रमानी द्वारा इस दिशा में अनुकरणीय प्रयास किए जा रहे हैं। संतरा नगरी में यह सुविधा केवल लाइफ लाइन ब्लड बैंक और डॉक्टर हेडगेवार ब्लड बैंक के पास उपलब्ध है। गौरतलब है कि लाइफ लाइन ब्लड बैंक के निदेशक डॉक्टर हरीश वर्भे ने प्लाज्मा डोनेशन के क्षेत्र में मिसाल कायम की है। इस प्रक्रिया हेतु सबसे ज़्यादा ज़रूरी है प्लाज्मा डोनर इस हेतु तैयार हों। दरअसल यह प्रक्रिया भी रक्तदान जैसी ही है, लेकिन इसमें अपेक्षाकृत अधिक समय लगता है। यह केवल रक्तदान नहीं अपितु हमारी जिम्मेदारी है।
मानव सेवा की दिशा में सार्थक प्रयास करते हुए पंजाब सेवा समाज के तत्वावधान में कोरोना टीकाकरण शिविर का आयोजन सक्करदरा चौक स्थित लोटस हॉस्पिटल में किया गया, जिसे जबरदस्त प्रतिसाद मिला। समाजसेवी महेंद्र बत्रा के संयोजन में टीकाकरण कार्यक्रम को व्यवस्थित रूप से आयोजित किया गया। इस हेतु साठ वर्ष से अधिक लोगों का पंजीयन पहले ही कर लिया गया था। सभी को अलग अलग निर्धारित समय पर बुलाया गया, जिससे कोई भी तरीके की असुविधा नहीं हुई।
लगातार आठ घंटे तक चले कार्यक्रम में कार्यकर्ता पूरे समय सेवारत रहे। शिविर को वरिष्ठ समाजसेवी गिरधर कृष्ण खुंगर, शांतिलाल पुनियानी, डॉक्टर पूर्वा देशमुख, डॉक्टर अर्जुन देशमुख एवं डॉक्टर अभिनव भटनागर ने सदिच्छा भेंट दी। सभी ने आयोजन में व्यवस्था की मुफ्त कंठ से सराहना की है। विशेष तौर पर लोटस हॉस्पिटल के डॉक्टर कन्हैया चांडक एवं स्टाफ का अभिवादन संस्था की ओर से नरेंद्र सतीजा, अमित पुयानी एवं भारतीय खुराना द्वारा किया गया। आभार व्यक्त करते हुए संयोजक महेंद्र बत्रा ने कहा कि समूचे मध्य भारत में समाज का अनूठा आयोजन था, जिसमें पंजाबी परिवारजन उत्साहपूर्वक शामिल हुए। उन्होंने समाज एवं समस्त सहयोगियों के प्रति कृतज्ञता व्यक्त की। कार्यक्रम की सफलतार्थ तिलकराज शर्मा, रोहित पुनियानी, हरीश सिडाना, राजेश नारंग, डॉक्टर अमित मदान, सतीश चाचड़ा, राकेश पुनियानी, विक्रम खुराना, रुपेश पुनियानी, आशीष पुनियानी, अजय एस पुनियानी, दीपक सलूजा, मयूर पुनियानी, अजय बी पुनियानी, पूजा बत्रा आदि का सहयोग रहा।
लॉकडाउन के कारण जहां सभी थोक बाजार बंद है, वहीं कुछ थोक तेल व्यापारी प्रशासन की आंखों में धूल झोंक कर जमकर मुनाफा कमा रहे हैं। इतवारी अनाज बाजार के पास स्थित दुकानों में बाकायदा शटर खोलकर बड़ी कीमतों में तेल की ब्लैक मार्केटिंग की जा रही है।
एक तरफ पहले ही तेलों के भाव में अंगार लगी हुई है, ऊपर से थोक व्यापारियों द्वारा लॉकडाउन में की जा रही ब्लैक मार्केटिंग का असर चिल्लर दुकानों पर देखने को मिल रहा है। थोक से ही सौ रुपये से एक सौ पचास रुपये टीन बढ़ाकर तेल की सप्लाई किए जाने से शहर की विविध दुकानों में सोयाबीन तेल तेईस सौ और फॉर्च्यून तेल के भाव छब्बीस सौ रुपये प्रति टीन पर पहुंच गए हैं। इस कारण लॉकडाउन जैसे परिस्थिति में आम लोगों को दोगुनी महंगाई का सामना करना पड़ रहा है। इसके साथ ही अन्य तेलों के भाव भी बढ़ाकर बताए जा रहे हैं।
लॉकडाउन के पाँच दिन पूरे होने के बाद भी कोरोना संक्रमितों की संख्या कम होने के बजाय तेजी से बढ़ती जा रही है। मंगलवार को दो हज़ार सतासी लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद बुधवार को एक बार फिर महाब्लास्ट हो गया। सात सौ तिरासी संक्रमितों की बढ़त के साथ बुधवार को आंकड़ा तीन हज़ार तीन सौ सत्तर पर पहुंच गया है।
इस बीच बुधवार को प्राप्त रिपोर्ट के अनुसार जिले में चौबीस घंटे के भीतर रिकॉर्ड पंद्रह हजार तिरानवे लोगों की जांच की गई। इसमें सिटी में दो हज़ार छह सौ अड़सठ और ग्रामीण में छह सौ निन्यानवे लोग पॉजिटिव पाए गए। इसके साथ ही सोलह मरीजों की मौत भी हो गई। अब तक कुल चार हज़ार पाँच सौ पाँच लोगों की जान कोरोना से जा चुकी है। इस बीच बारह सौ सोलह मरीजों को ठीक होने के बाद छुट्टी भी दी गई है। इसी तरह अब कुल एक लाख तिरपन हज़ार एक सौ तैंतीस लोगों को छुट्टी दी जा चुकी है। फिलहाल जिले में इक्कीस हज़ार एक सौ अठारह एक्टिव केस हैं। इनमें छह हज़ार एक सौ इकतालीस मरीज विविध अस्पतालों में भर्ती हैं। मरीजों की संख्या बढ़ने की वजह से रिकवरी रेट भी गिरकर पचासी फीसदी हो गया है।
करीब एक वर्ष के बाद आखिर नागपुर और इंदौर के बीच सीधी ट्रेन दोबारा बहाल की जा रही है। इक्कीस अप्रैल से दोनों शहरों के बीच साप्ताहिक ट्रेन शुरू की जा रही है।
मिली जानकारी के अनुसार train number zero nine two one three Indore Nagpur साप्ताहिक स्पेशल इक्कीस मार्च से हर रविवार को इंदौर से रात सवा आठ बजे चलकर अगले दिन आठ बजकर बीस मिनट पर नागपुर पहुंचेगी। वहीं train zero nine two one four Nagpur Indore weekly special बाईस मार्च से हर सोमवार को सात बजे नागपुर से चलकर अगले दिन छह पचास बजे इंदौर पहुंचेगी। इसके अलावा नागपुर और महू के बीच भी तेईस मार्च से नई वीकली ट्रेन शुरू होगी। इनमें train zero nine two two three doctor Ambedkar Nagar Mhow Nagpur weekly तेईस मार्च से और train zero nine two two four Nagpur Mhow weekly special चौबीस मार्च से चलेगी। यह ट्रेन की समय सारिणी नागपुर इंदौर इंदौर नागपुर वीकली स्पेशल की तरह की गई है।